Hello friends, welcome to A twenty four knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Uttar Pradesh Public Service Commission UPPSC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के online form fill up process के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है यूपीपीएससी द्वारा, वो फ्रेंड्स निकाली गई है UP technical education teaching service examination 2021 के लिए, और आप इसके लिए ऑनलाइन अप्लाई 15/9/2021 से 12/10/2021 तक कर सकते हैं। और यहाँ पर जो इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है इसको आप रीड आउट कर लें। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको नंबर ऑफ वैकेंसीज जो कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, टोटल जो पोस्ट है वो आपके 1370 पोस्ट रहेंगी। अब यहाँ पर आपके प्रिंसिपल की, लेक्चरार की और वर्कशॉप सुपरिटेंडेंट की और आपके लाइब्रेरियन की वैकेंसी यहाँ पर रहती है। और इसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो आपको यहाँ पर दी गई हैं, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, जिस भी पोस्ट के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। और अप्लाई करने से पहले फ्रेंड्स इसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं उसको आप ध्यान से ज़रूर पढ़ें। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं इसके फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। और साथ में फ्रेंड्स इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड जानकारी आपको मिल जाएगी वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो ये इसका ऑनलाइन अप्लाई पोर्टल है और यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होता है। तो कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपको सबसे स्टार्टिंग में ऑप्शन मिलता है अप्लाई का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो इंस्ट्रक्शंस हैं वो आप यहाँ देख सकते हैं और आप जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहें वहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आपको नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर देखिए देखने को मिल जाती हैं। इसके लिए फ्रेंड्स आपको सामने दिए गए इस रजिस्ट्रेशन टैब पर क्लिक करना होगा। आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आपने पहले कभी रजिस्ट्रेशन किया है यूपीपीएससी में तो आप यहां से यस कर सकते हैं, अपने ओल्ड रजिस्ट्रेशन से लॉगिन कर सकते हैं, नहीं। और अगर आप यहां पर रजिस्टर नहीं है, पहली बार रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो आप यहां पर नो कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहां पर आपकी बेसिक जानकारी फिल करनी है। तो सबसे पहले आप यहां फिल करेंगे आपका नाम, इसके बाद आपको फिल करना है आपका फादर नेम, और इसके बाद एक ऑप्शन है डोमिसाइल का। अगर आप यूपी के निवासी नहीं हैं सबसे पहले तो आप नो कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आपकी जो कैटेगरी है वो आपकी ओनली जनरल रहेगी। और यहाँ पर आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं उत्तर प्रदेश के, या फिर आपको कभी भी यूपीपीएससी का एग्जाम देने से मना किया गया है, आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। अगर आपका डोमिसाइल यूपी है तो आप यस कर सकते हैं। अगर आप फ्रीडम फाइटर डिपेंडेंट हैं, एक्स आर्मी पर्सन है, या फिर हैंडीकैप है यूपी के, या फिर स्किल प्लेयर है यूपी के, आपके अकॉर्डिंग आप यहां पर कोई भी ऑप्शन को यस या नो कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस ऑप्शन में एप्लीकेबल हैं। अगर आप यहाँ पर पीएच कैंडिडेट हैं तो उससे रिलेटेड आपको जानकारी फिल करनी होगी। ऐसे ही फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये सेम ऑप्शन मिलता है, आप इनमें जैसे नो कर सकते हैं। और आपकी जो कैटेगरी है जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी, आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। आपका डीओबी क्या है, मीन्स डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो डेट मंथ एंड ईयर आपको यहाँ पर फिल करना होगा। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, आप मैरिड हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर, आपकी active and valid mail ID आपको यहाँ फिल करनी होगी। इसके बाद है आपकी क्वालिफिकेशन, तो सबसे पहले आपको यहाँ सेलेक्ट करना है आपके बोर्ड का नाम, तो आपका जो भी बोर्ड है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपने कब इसको पास किया है, तो आपको यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो भी आपका ईयर ऑफ पासिंग है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं और आपका हाई सेकेंडरी का जो रोल नंबर है वो आप दे सकते हैं, हाई स्कूल का रोल नंबर दे सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है इंटरमीडिएट। अगर आप इंटरमीडिएट पास आउट हैं, ट्वेल्थ पास आउट हैं, तो अपने बोर्ड का नाम आप यहाँ पर एंटर करेंगे। सेम आपका यहाँ पर ईयर ऑफ पासिंग आपको देना है और इसके बाद आपका जो रोल नंबर है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। नीचे आपको दिया गया है एसेंशियल क्वालिफिकेशन। तो फ्रेंड्स जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उस पोस्ट के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी एसेंशियल क्वालिफिकेशन होगी वो आपको फुलफिल करना जरूरी है और आप उसको यहाँ पर यस करेंगे। आपका अगर ग्रेड सिस्टम था तो आप यस कर सकते हैं, आपको परसेंटेज देनी होगी। अगर आपका मार्किंग सिस्टम था तो अपने मार्क्स की आप एंट्री यहाँ पर कर सकते हैं, मतलब कितने नंबर आपने यहाँ पर गेन किए हैं और कितने में से गेन किए हैं वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। इसके बाद आपकी परसेंटेज यहाँ पर आपकी यहाँ पर आपको जरूरत नहीं है। इसके बाद आपको जो एक कैप्चा कोड है वो कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल करना होगा और इसके बाद आपको वैलिडेट एंड प्रीव्यू करना होगा। वैलिडेट एंड प्रीव्यू करने के बाद आपका फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद अब आपको यहाँ पर पेमेंट करना होगा। तो सबसे पहले जो ये प्रिंट रजिस्ट्रेशन स्लिप है इसका प्रिंट लेकर अपने पास आप जरूर रख लें। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर पेमेंट करना है तो आप स्टेट बैंक वाले सिस्टम पर क्लिक करेंगे, प्रोसीड करेंगे फी डिपॉजिट करने के लिए। इसमें आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप किसी भी बैंक के ATM card, debit card, credit card, UPI कैसे भी पेमेंट आप करना चाहें वो आप यहाँ कर सकते हैं और पेमेंट कंफर्म होने के बाद ही आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट ऑप्शन है वो आपका ओपन हो जाएगा पेमेंट वेरीफाई होने के बाद, जो कि है फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड का। तो यहाँ पर आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने हैं। आपको यहाँ पर एक फॉर्मेट दिया गया है, फोटोग्राफ और सिग्नेचर इस तरह से आपको यहाँ पर अपलोड करने हैं इसी फॉर्मेट में। तो आपको एक सिंगल फोल्डर या सिंगल फाइल अपलोड करनी होगी। फोटोग्राफ और सिग्नेचर आपको इस तरह से रखने हैं और उसके बाद उसको स्कैन करके आपको यहाँ पर अपलोड करना होगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जब भी आप यहाँ पर अपनी फोटो एंड साइन अपलोड करेंगे आपको उसका प्रीव्यू मिल जाएगा और उसके बाद आप इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद अपलोड फोटो एंड सिग्नेचर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपकी फोटो यहाँ पर देखिए अपलोड हो जाएगी सक्सेसफुल और आपको एक मैसेज मिल जाएगा। उसके बाद प्रोसीड करेंगे फाइनल सबमिशन के लिए और इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा I declare का, तो आप यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो क्वालिफिकेशन डिटेल्स हैं वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएंगी और यहाँ पर फ्रेंड्स आपको कुछ और डिटेल्स फिल करने की जरूरत नहीं है। आपको यहाँ पर जो फिल करना है वो है आपके एड्रेस डिटेल। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका एड्रेस है, पूरा एड्रेस जो भी आप लिखते हैं, आपका नाम, आपका हाउस नंबर या विलेज, आपका स्ट्रीट नेम, आपका स्ट्रीट या पीओ नंबर या फिर सिटी नंबर, आपका नेम क्या है, स्टेट नेम क्या है, डिस्ट्रिक्ट नेम क्या है और पिन कोड क्या है, वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो आपका फ्रेंड्स जो पूरा एड्रेस है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। अब एड्रेस सेक्शन फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर फिल करेंगे और ये फिल करने के बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ से इसे वैलिडेट कर सकते हैं। हाउस नंबर या विलेज नहीं है आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, अगर है तो आप यहाँ पर एंटर कर पाएंगे। तो आपका जो नॉर्मल एड्रेस है जैसा भी आप लिखते हैं वैसे आप यहाँ पर उस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपको डिक्लेयर पर क्लिक करना है। आप डिक्लेरेशन करेंगे। डिक्लेयर करने के बाद नीचे आपको मिलता है प्रीव्यू फॉर्म का, तो यहाँ से आपने जो फॉर्म फिल किया है उसकी डिटेल्स को आप यहाँ से प्रीव्यू चेक कर लेंगे। प्रीव्यू चेक करने के बाद ही आप इसे सबमिट कर पाएंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो प्रिंट आउट है वो आप अपने पास निकाल कर रख पाएंगे और आपका जो फॉर्म है वो कंप्लीट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको मल्टीपल ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे यहाँ पर फी डिपॉजिट का, अगर आप फीस डिपॉजिट करना चाहें, अपने फॉर्म को सबमिट करना चाहें या फिर अपने फॉर्म को मॉडिफाई करना चाहें सबमिटेड फॉर्म को, तो भी आप यहाँ पर मॉडिफाई कर सकते हैं। आपके एप्लीकेशन स्टेटस को आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स आप अपने डुप्लीकेट रजिस्ट्रेशन स्लिप को निकाल सकते हैं, आपके डिटेल एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट ले सकते हैं। तो आपको मल्टीपल यहाँ पर ऑप्शंस मिल जाते हैं, आप यहाँ पर किसी भी ऑप्शन का यूज कर सकते हैं, जिससे फ्रेंड्स आगे की जो प्रोसेस होगी वो फ्रेंड्स आप डाउनलोड कर पाएंगे और उसको सही भी कर पाएंगे। तो मल्टीपल ऑप्शंस हैं, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर किसी भी ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप का वीडियो मैंने आपको पहले ही अवेलेबल करा दिया है और इसकी जो नोटिफिकेशन है और इसकी जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस है वो आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। वहां पर जाकर आप डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। और बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.